चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इफ फोर ए माइनस का फोर बाई ए प्लस का three is equal to zero, then the value of a cube minus का वन अपॉन में ए क्यूब प्लस में थ्री। इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए यहाँ पर देखिए ये फोर ए माइनस का फोर बाय में ए is equal to में माइनस का थ्री दे रखा है। तो यहाँ से ए माइनस का वन अपॉन में ए, यानी यहाँ से फोर कॉमन निकालूंगा तो ये मेरे पास हो जाएगा माइनस का थ्री बाय में आपका का फोर, ये हो जाएगा। मुझे वैल्यू चाहिए इसकी और इस वैल्यू में मैं ये जोड़ूंगा तो मेरे को मेरा आंसर मिल जाएगा। तो यानी कि सिंपल सी बात है, पहले मैं ए का क्यूब माइनस का वन अपॉन में ए का क्यूब की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो डायरेक्ट निकालते हैं पहले हम लोग। तो ये क्या करेंगे हम, इसका क्या करेंगे, क्यूब कर देंगे। जैसे ही इसका क्यूब करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन बाय में सिक्सटी फोर, ये माइनस का हो जाएगा। फिर इस वाली वैल्यू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इस वाली वैल्यू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर क्या है मेरे पास में माइनस का निशान, तो यहाँ पर लगेगा आपका पहले प्लस का निशान, और इन दोनों वैल्यू को, को मल्टीप्लाई करके यहाँ पर जोड़ देंगे। तो ये कितना का तीन तीन नौ, यानी कि माइनस का नाइन बाय में आपका कितना हो जाएगा फोर, फोर। और मुझे चाहिए इसकी वैल्यू तो मुझे मिली, इसकी वैल्यू को आप जोड़ दीजिए, यानी कि थ्री को यहाँ पे जोड़ दीजिए आप। तो जोड़ेंगे तो माइनस का ट्वेंटी सेवन बाय में सिक्सटी फोर हो जाएगा, प्लस का, प्लस की जगह आ जाएगा आपका प्लस माइनस माइनस, माइनस का नाइन बाय में फोर और प्लस का ये थ्री बाय में वन हो जाएगा। तो क्या करेंगे, इनको अगर मैं चार से मल्टीप्लाई कर दूँ, इसको चार से मल्टीप्लाई कर दूँ तो माइनस का ट्वेंटी सेवन बाय में सिक्सटी फोर और ये प्लस का बारह में से बारह में से नौ गए तो तीन बचेगा, तीन बटे में कितना हो जाएगा आपका, ये आपका चार। इसको सोलह से मल्टीप्लाई करता हूँ, इसको सोलह से मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि ये वाली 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 बराबर करनी पड़ेगी। तो माइनस का ट्वेंटी सेवन और प्लस का सोलह तीन अड़तालीस बटे में कितना आएगा सिक्सटी फोर। तो सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा ट्वेंटी वन बाय में सिक्सटी फोर। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा, यानी पॉजिटिव वैल्यू आएगी, यानी कि ऑप्शन जो सी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार जरा इस वाले को और समझ लेते हैं कि ये वैल्यू आई कैसे। यहाँ पर देखिए ये एक्स, एक्स सॉरी एक्स नहीं ए, ए माइनस का वन अपॉन में ए इजकल टू दे रखा था, माइनस का आपका थ्री बाय में आपका फोर दे रखा था, और मैंने इसका क्या किया, होल क्यूब किया। इसका होल क्यूब किया तो ये ए का क्यूब आ जाएगा, माइनस का वन अपॉन में ए का क्यूब आ जाएगा, माइनस का थ्री ए इंटू में वन अपॉन में ए आ जाएगा, और ब्रैकेट के अंदर ए माइनस का वन अपॉन में ए आ जाएगा। इजकल टू में क्या आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी सेवन बाय में आपका सिक्सटी फोर आ जाएगा। ए का यानी थ्री का क्यूब क्या ट्वेंटी सेवन, फोर का क्यूब चौंसठ। अब देखिए इसकी जो वैल्यू है ये ए माइनस वन अपॉन में ए की वैल्यू है थ्री बाई फोर, तो यहाँ पर मैं थ्री बाई में फोर रखता हूँ माइनस वाला। तो इसको सोल्व करूँगा तो ये मेरे पास में ए का क्यूब माइनस वन अपॉन में ए का क्यूब, और ये जब इसको मल्टीप्लाई करूँगा इससे तो ये वैल्यू कट जाएगी, तो ये क्या आ जाएगा प्लस का आपका नाइन बाय में आपका फोर हो जाएगा बराबर में।
माइनस का ट्वेंटी सेवन बाय में आपका सिक्सटी फोर हो जाएगा। ये उधर जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा आपका, क्योंकि मुझे इसकी वैल्यू चाहिए, इसको छोड़ देंगे तो बराबर में माइनस का ट्वेंटी सेवन बाय में सिक्सटी फोर और माइनस का नाइन बाय में फोर। ये मेरे पास में वैल्यू किसकी आ गई आपकी इसकी, इसमें आप थ्री और जोड़ दीजिए। जैसे ही आप थ्री जोड़ेंगे तो आपके पास सोल्व करके ट्वेंटी वन बाय में सिक्सटी फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन जो सी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।